पूरी दुनिया के लिए बहुत एहम है एक तरफ दुनिया के कई देशों के बीच संगर्श है तनाव है तो दूसरी तरफ कई देशों में डेमोक्रेसी का जश्न चल दहा है भारत और अमेरिका डेमोक्रेसी के जश्न में भी एक साथ है यहाँ अमेरिका में चुनाव होने वाले हैं और भारत में चुनाव हो चुके हैं भारत में हुए यह इलेक्शन यूमन हिस्ट्री के अब तक के सबसे बड़े चुनाव है आप कल्पना कर सकते हैं अमेरिका की कूल आबादी से भी करीब दो गुने वोटर्स इतना ही नहीं पूरे यूरोप की कूल आबादी से ज़्यादा वोटर्स इतने सारे लोगों ने भारत में अपना वोट डाले जब हम भारत की डेमोक्रेशी का उसका स्केल देखते हैं तो और भी गर्व होता है तीन महिने का पॉलिंग प्रोसेस 15 मिलियन यानि डेड़ करोर लोगों का पॉलिंग स्टाफ एक मिलियन यानि दस लाज से ज़्यादा पॉलिंग स्टेशन दाई हजार से ज़्यादा पॉलिटिकल पार्टीज आथ हजार से ज़्यादा केंडिडेट्स अलग अलग बासाओं के हजारों न्यूज पेपर्स सेंक्रो रेडियो स्टेशन सेंक्रो टीवी न्यूज चैनल करोरों सोशल मिडिया एकाउंट्स लाखों सोशल मिडिया चैनल्स ये सब भारत की डेमोक्राशी को वाइबरन बराते हैं ये फ्रेडाम अप एक्स्प्रेशन के विस्तार का दोर है इस लेवल की स्ट्रिटनी से होकर हमारे देश की चुनावी प्रक्रिया गुजरती है और साथ्यों इस लंबी चुनावी प्रक्रिया से गुजर कर इस बार भारत में कुछ अभूत पुर्व हुआ है क्या हुआ है क्या हुआ है क्या हुआ है क्या हुआ है अपकी बार अपकी बार अपकी बार साथियों तीसरी बार हमारी सरकार की वापसी हुई है और ऐसा पिछले साथ सालों में भारत में नहीं हुआ था भारत की जंता ने ये जोया नया मेंडिक दिया है उसके माइने बहुत है और बहुत बड़े भी है ये तीसरे टम में हमें बहुत बड़े लक्ष सादने हैं हमें तीन गुना टाकत और तीन गुना गती के साथ आगे बढ़ना है आपको एक शब्द याद रहेगा पूश्प हाँ कमल माल लीजिए बज़े इतराज नहीं है पुश्प और मैं पुश्प को डिफाइन करता हूँ P for progressive भारत U for unstoppable भारत As for spiritual भारत As for humanity first को सबर्पित भारत P for prosperous भारत यानि पुश्प पुश्प की पांच पगुडियों को मिला कर ही विश्प भारत बनाएंगे साथियों साथियों मैं भारत का पहला प्रधान मंत्री हु जिसका जन्म आजादी के बाद हुआ आजादी के अंदोलन में करोणों भारतियों ने स्वराज के लिए जीवन खटा दिया था उन्होंने अपना हीत नहीं देखा अपने कमफर्ट जो उनकी चिंता नहीं की वो तो बस देश की आजादी के लिए सब कुछ भूल कर अंग्रेजों से लड़ने चल पड़े थे